सीजन 4 एपिसोड 7 स्टार्ट होता है और हमें जैसी एक शुटिंग गेम खेलता हुआ दिखता है वो जब शुटिंग गेम में कुछ लोगों को मार रहा होता है तभी उसे उसमें गेल दिखता है यानि कि अभी भी वो डेस्टब है गेल को उसने मारा था उस इंसिडन्ट से स्काइलर और वॉल्डर फिर हमें कारवाश पर दिखते हैं कारवाश पर वो जो स्पोर्ट्स कार वॉल्डर ने वॉल्डर जुनियर के लिए खरीदी होती है वो उन्हें अब रिटन करनी है इसलिए अब वो उसे वाश कर रहे है स्काइलर वॉल्डर को सब पेपरवक देती है और बोलती है कि मैंने मैनेजर से बात कर ली है उनको तो वैसे गाड़ी वापस नहीं लेनी चाहिए पर फिर भी वो ले रहे है इसके लिए वो 800 रूपीज चार्ज कर रहे होते है वॉल्डर बोलता है कि यह बहुत ही कम माईल्स चली है और हमने सिफ़ दो ही दिन इसको रखा था फिर भी वो इतना जादा चार्ज कर रहे है स्काइलर बोलती है कि उन्हें तो वापस भी नहीं लेना चाहिए और वो वॉल्डर को वान करती है कि तुम जो मैनेजर है उससे अच्छे से बोलो अब वॉल्डर को गाड़ी तो रिटन करनी है तो क्यों न उसका मज़ा लेया जाए इसलिए वॉल्डर गाड़ी ड्रिफ्ट करता हुआ हमें दिखता है वो एक एरपोर्ट के पास जो ड्राइवे होता है पार्किंग जो होती है वहाँ जाकर बहुत ही फास्ट ड्रिफ्ट कर रहा होता है तभी उसका ज़रा कंट्रोल चला जाता है और वो गाड़ी का थोड़ा सा एक्सिटन्ट हो जाता है वो डिच में चली जाती है फिर वाल्टर को अब इससे डील नहीं करना होता तो वो एक पेपर लेता है वो गाड़ी के ही पेपर होते है वो गाड़ी के पेट्रोल टैंक में रखता है और उसको आग लगा देता है थोड़े डिस्टन्स पे जाकर बेट जाता है और टैक्सी वाले को कॉल लगाता है त फिर वह हमें सॉल के पास दिखाया गया है, यह जो गाड़ी Walter ने फोड़ी है, तो इसका जो सब काम है, इसका जो सब क्लीनप है, वो सॉल कर रहा होता है, सॉल ने यह गवर्मेंट को पता चलने से पहले ही सब क्लीनप कर लिया हुआ होता है, तो इसके लिए वो Walter से 50,000 डॉल लेता है, Walter को इससे कुछ भी फरक ने पड़ता, Walter सॉल से बोल रहा होता है, कि Gus मुझे आप मारी देने वाला है, उसने जेसी को भी उसके काम के लिए लगा लिया है, फिर Walter सॉल से बोलता है, कि मुझे एक हीट मैन का नमबर चाहिए, वो गस का कॉंट्रेक हीट मैन को देने मुझे माला होता है, सॉल उसे बोलता है, कि अगर मैने तुम्हे हीट मैन का नमबर दिया, तो most likely वो माईक को पता होगा, और उन्होंने अगर बात की, तो हम सब ट्रवर में आ सकते हैं, सॉल के पास जो भी नमबर होते हैं, वो सब माईक ने दिया होते हैं, तो सॉल उसे जैसे से पूछ रहा होता है कि तुम गस से कब मिले थे फिर वो उसे बताता है कि माइक के साथ में डिनर कर रहा था तब मैं उसे मिला था वाल्टर पूछता है कि क्या तुमने उसे बात की तो जैसे बोलता है कि थोड़ी सी मैंने उसे बात की थी जैसे बोलता है कि वो मुझ म तुम्हें potential दिखता है, फिर Walter बोलता है, कि वो जग ग्यम खेल रहा है, उसे क्या लगता है, कि तुम्हें पता नहीं चलेगा, फिर Walter उसे याद दिलाता है, कि गेल को तुम्हें मारना पड़ा, वो Gus की वज़े से ही था, जब Gus ने तुम्हें बताया था, कि अब वो में बच छोटे लड़कों को नहीं यूज करेगा तभी उस दिन तुम्हारी गर्डफ्रेंड के ब्रदर को उसने मार दिया यह सब उसे वो याद दिला रहा होता है फिर जेसी बोलता है कि तुम्हें मैं मुझे इतना सेड़ी करने की जरूरत नहीं है नेक चांस मुझे जब म बैसे अपने सेफ में रख रहे होते हैं सकाइलार बोलती है कि काय्वाश बहुत ही अच्छा चल रहा है प्रिवियस उनर से से तु हमारा अच्छा जब वॉल्डर उसे सब पैसे देता है तो सायलार कयर्कुलेट करती है और स्काइलर बोलती है कि तुम 7.5 million per year कमाते हो तो इतना हम इस car wash में money launder नहीं कर सकता मुझे नहीं लगा था कि तुम इतना कमा रहे हो Walter बोलता है कि तुम्हें ये car wash चाहिए था तुम्हें आप वो मिल गया है तुम launder करने का जो भी है तो वो समाल लो अगर तुम्हें इतने सारे पैसी यहां नहीं रखने तो तुम किसी और प्लेस पर भी रख सकती है फिर Walter Gus के lab में ही camera से नजर चुरा कर वो bean से एक poison बनाता है फिर Walter Jesse को poison आकर देता है Jesse बोलता है कि तुमने उसके lab में ये poison बनाया तो फिर Walter उसे बोलता है कि Gus बहुत ही hard working है तो उसके उमर में इतना काम करता है तो किसी को शक भी नहीं होगा Mike को हो सकता है पर उसके कौन सुनता है फिर Jesse उसे बोलता है कि मुझे पता नहीं कि मैं next time उसे कहा मिलूँगा तो Walter बोलता है तुमें ये तुम्हारे पास रखना चाहिए फिर Jesse एक cigarette निकालता है और cigarette में उसे छूपा देता है उसने वो cigarette को उल्टी रखी होती है यानि कि कभी भी वो cigarette ना पी है next scene में हमें Hank और Walter जुनियर दोनों lost police आयो होए दिखते है वो दोनों chicken वेगरा खा रहे होते है तब वा गुस्तव आता है गुस्तव हैंक को welcome करता है और बोलता है कि तुम्हें अगर मुझे पहले call किया होता तुम्हें pay भी नहीं करना पड़ता है तुम मेरे favorite DE agent हो गुस्तव फिर बोलता है कि तुम्हें कुछ refill वेगरा चाहिए तो हैंक उसे उसका coke दे देता है जब गुस्तव refill करता है और हैंक बाहर आता है तो उस पर उसके finger prints होते उस glass पर तो हैंक वो glass अपने एक evidence bag में रख लेता है जेसी एक जेसी जेसी उस coffee में poison डालने वाला होता है फिर Mike उसे वहाँ आकर gun दे देता है वो बोलता है कि अगर तुम इस जगा होने वाले हो तो तुम्हें तुम्हारे protection के लिए gun भी चाहिए और careful रहना है Mike बोलता है कि अगर मैं gun draw करूंगा तभी तुम्हें gun draw करूंगा फिर cartel का एक आदमी वहाँ आता है वो अकेला ही आता है Gus से मिलने वो अंदर जाता है Gus उसे बोलता है कि मेरे cartel से exit के लिए मैं cartel को one time payment करने के लिए ready हूँ वो बोलता है कि मैं 50 million US dollar दूँगा और मुझे इस सबसे बाहर निकाए पर वो आदमी उसे बोलता है कि तुम्हें बढ़ता है कि cartel को क्या चाहिए तो तुम्हें सिर्फ answer देना है हा या ना तो Gus उसे ना बोल देता है यह होता है कि cartel को Gus के बहुत सारे connection होते है और उसका एक network होता है मैं तो एकरा sell करने का तो cartel को उसका network चाहिए होता है उसके बाद cartel को blue mate में interest होता है तो यह सब चीज़े करने के लिए cartel उससे पूछ रहा होता है कि वो यह सब करेगा या नहीं तो फिर Gus उनसे ना बोल फिर JC support group के बाहर बैठा हुआ होता है JC share करता है कि मैंने कुछ दिनों पहले एक dog को मैं वो support group में जो एक lady होती है वो बोलती है कि तु वो बीमार होगा तो तुम ने उसका दर्द कम कर लिया इसलिए तुमने उसे मार दिया तो JC बोलता है कि वो बीमार नहीं था तो वो बोलती है कि तुमने क्या उसने किसी को hurt किया था तो JC उसे भी ना बोल देता है फिर वो उस पर cheat जाती है कि तुम कैसे आदमी हो तुम किसी dog को कैसे मार सकते है फिर वो counselor बोलता है कि हमें इसको जज नहीं करना है फिर जैसे उस पर चीट जाता है अगर हम खुद को जैजी ना करें तो हम कुछ भी कर सकते हैं और हमें कोई बोलने वाला भी नहीं और हम अपने आपको भी कुछ भी गलत नहीं समझेंगे यह बहुत ही गलत है वो उसके काउंसिलर से भी बोलता है कि तुमने अपने बेटी को कुचल दिया फिर भी तुमें अच्छा लग रहा है यह ऐसा कैसे हो सकता है तो काउंसिलर उससे बोलता है कि अब तुमें शान्त हो जाना जा उसके बाद वो बोलता है कि मैं यहाँ हूँ इसका reason भी यह है कि मुझे तुम्हें mate sale करना था फिर यही यह support group खतम होता हुआ में दिखता है लैब में Walter और JC होते तो Walter उसे पुछता है कि क्या तुमने Gus को देखा था तो JC उसे बोलता है कि नहीं मैंने अब तक उसे नहीं देखा फिर Hank उसके office में उसे जाना होता है तो Marie उसे छोड़ने आती है Hank उसका partner और उसके जो boss होते है उनकी यह meeting होती है तो Hank बोलता है कि मुझे एक case आया था यह एक murder case था गेल का यह जो गेल था यह blue made manufacture करता था यह बहुत ही intelligent था फिर गेल के case में मुझे एक चीज मिली कि गेल एक vegan था वो vegan रहने के लिए बहुत सारे effort करता था तो उसके पास यह lost followers का wrapper कैसे आया उस wrapper पर एक serial number लिखा था तो उस serial number को मैंने track किया वो जो एक industry के लिए filtration system होता है उसका एक serial number था फिर मैंने जो अपने area में जो यह filtration system sale कर सकते उनको call किया फिर मैंने पता कर लिया कि गेल बेडिकर ने यह sign किया था जब वो उसके पास आया था फिर Hank बोलता है कि फिर मैंने पूचा कि इसको pay किस ने किया था फिर वहाँ से कुछ भी record उसे नहीं मिल रहा होता next time जब वो फिर से कुछ कोशिश करता है तो उससे एक lawyer का phone आता है वो उससे उसका badge number वेगरा सब पूच रहा था फिर Hank बोलता है कि मेरी investigation यही खत्म होगी पर मैंने फिर जो company supply कर रही थी उस company के बारे में research किया वो company बहुत सारे businesses में invested है फिर यह जो company है यही owner है Los Polos की फिर मुझे शक गया कि Gustavo Fring यह operation चला रहा हो सकता है फिर उसके boss वगरा बोलते है कि यह बहुत ही stretch है यह ऐसा नहीं हो सकता फिर Hank बोलता है कि Gale के apartment में जो fingerprints मिले थे वहाँ मुझे Gus के fingers prints भी मिले यही episode खतम हो जाता है